हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है शिक्षा प्रवाह पर। तो दोस्तों, मैं करुणा क्लास 12th के बच्चों के लिए आज लेकर के आई हूँ Painting सब्जेक्ट के KEYNOTES। बेटा ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट वीडियो है। आप लोगों को पता है कि इस बार जो आपका सिलेबस है उसके अंदर जो चैप्टर दिए गए हैं वो है बंगाल शैली और उसके कलाकार, आधुनिक शैली और कलाकार, समकालीन छापाकार और समकालीन मूर्तिकार। ठीक है, यही चार मेन चैप्टर हैं जो इस बार आपके टर्म सेकंड सिलेबस में आने वाले हैं। इसके अलावा आपका स्वतंत्रता संग्राम में कलाकारों का योगदान और अगर हम राष्ट्र ध्वज वाले दोनों चैप्टर को छोड़ दें तो ठीक है बेटा। तो इस चैप्टर से इन सभी मतलब टर्म सेकंड से जो KEYNOTES मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ वो बहुत जल्दी ही आपको याद हो जाएंगे, बहुत ही इजी आपको इनसे आपका सिलेबस लगने लगेगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले बेटा, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, यूज़फुल लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बेटा अगर आपने अभी तक भी शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लें। बेटा अब मैं वीडियो शुरू कर रही हूँ। तो सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे बंगाल शैली के कलाकार को। सबसे पहला जो आपका चैप्टर है वो बंगाल शैली के कलाकार ही आएगा और हम पढ़ते हैं अवनींद्रनाथ टैगोर को इस शैली में। सबसे पहले अवनींद्रनाथ टैगोर का जो चित्र आपके सिलेबस में दिया है वो है यात्रा का अंत, और इस चित्र को इन्होंने 1937 में टेम्परा और वॉश तकनीक में बनाया है। अगर पूछा जाए कि ये चित्र कहाँ सुरक्षित है तो बेटा ये चित्र सुरक्षित है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। ठीक है, इसी तरह से हम हर आर्टिस्ट और उसके चित्र को यहाँ पर देखने वाले हैं। सेकंड है बेटा आपका नंदलाल बोस। नंदलाल बोस का जो चित्र है उसका नाम है शिव और सती। टेम्परा और वॉश तकनीक में नंदलाल बोस ने इस चित्र को बनाया है और राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में ये चित्र सुरक्षित है। तो दो आर्टिस्ट हो गए हैं बेटा आपके बंगाल शैली के। तीसरे आर्टिस्ट जो आपको बंगाल शैली में पढ़ने मिल रहे हैं वो है मोहम्मद अब्दुल रहमान चुगताई, और इनका चित्र क्या है बेटा? राधिका, जिसको बनाया इन्होंने 1940 में। टेम्परा और वॉश तकनीक का यूज़ करके इन्होंने इस चित्र को बनाया और ये चित्र भी रखा हुआ है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। चौथे आर्टिस्ट बंगाल शैली में जो आपके सिलेबस में है उसका नाम है रामगोपाल विजयवर्गीय और चित्र है उनका मेघदूत। 1940 में उन्होंने मेघदूत को बनाया है, टेम्परा और वॉश पद्धति में बनाया है और राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले बेटा मैं आप लोगों को बता दूं कि आपके सिलेबस में जितने भी चित्र या मूर्ति दिए गए हैं वो सभी राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित हैं, सिर्फ दो पेंटिंग्स को छोड़कर, सॉरी एक Painting और एक स्कल्पचर यानी कि मूर्ति शिल्प को छोड़कर। तो सिर्फ वो आप याद याद कर लेंगे कि उनका संग्रह कहाँ पर है और बाकी सबको याद ना भी करें तो आपको पता रहना चाहिए कि बाकी सब राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है।
अब हम पढ़ेंगे बेटा आधुनिक शैली के कलाकार। जिस तरह से चार कलाकार चित्रकार आपके बंगाल शैली के हैं, इसी तरह से आधुनिक शैली के भी चार चित्रकार आपके सिलेबस में हैं। पहला राजा रवि वर्मा और उनका चित्र है राम समुद्र का मानमर्दन करते हुए। 19वीं शताब्दी में बेटा इन्होंने इस चित्र को बनाया था। कैनवास पर तेल रंग से इन्होंने इस चित्र को बनाया है और ये चित्र चित्रशाला मैसूर कर्नाटक में सुरक्षित है। मैंने बताया था कि एक Painting है जो आपकी राष्ट्रीय संग्रहालय में नहीं रखी, तो वो यही है, कौन सी? राम समुद्र का मनमर्दन करते हुए। ये मैसूर के चित्रशाला में रखा हुआ है और मैसूर कर्नाटक में है। दूसरा जो आपको आधुनिक शैली के आर्टिस्ट हैं उनका नाम है यामिनी राय। माँ और बच्चा इनका चित्र है। 1930 में उन्होंने इस चित्र को बनाया। जल रंग से इन्होंने इस चित्र को बनाया। जल रंग की टेम्परा तकनीक को इन्होंने यूज़ किया और इनका ये चित्र राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। तीसरे आर्टिस्ट जो आपके आधुनिक शैली में आपको दी गई हैं वो हैं अमृता शेरगिल। हल्दी चक्की हल्दी पीसने वाली इनकी चित्र का नाम है, इनकी कृति का नाम है जो आप पढ़ रहे हैं। 1940 में उन्होंने इस चित्र को बनाया था। कैनवास पर ऑयल कलर का यूज़ करके उन्होंने इस चित्र को बनाया है और राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में ये चित्र सुरक्षित है। चौथे आर्टिस्ट जिनको हम आधुनिक श्रेणी का कलाकार कहते हैं और आपके सिलेबस में है, उनका नाम है एम एफ हुसैन। इनकी जो चित्र है वो है मदर टेरेसा। 1979 में इन्होंने इस चित्र को बनाया कैनवास पर तेल और एक्रेलिक रंग के सहयोग से और इनका ये वाला चित्र भी राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। तो अब आपके बंगाल शैली के चार कलाकार आपने देख लिए और आधुनिक शैली के चार कलाकार। अब एक और बात समकालीन आधुनिक भारतीय छापाकारों के बारे में, और वो ये है कि समकालीन भारतीय आधुनिक छापाकार भी आपके सिलेबस में चार ही हैं, यानी कि चार छापा छापाकार और चार छापा चित्रों को आपको पढ़ना है। तो पहले छापाकार का नाम है सोमनाथ और इनका छापा चित्र है बच्चे, जो इन्होंने 1955 से 70 के मध्य बनाया। एचिंग और एक्वाटिंट टेक्निक में इन्होंने इस चित्र को बनाया। तांबे प्लेट पर इन्होंने इस चित्र को बनाया और ये वाला जो चित्र है वो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में इनका ये जो छापा चित्र है या ग्राफिक प्रिंट है रखा हुआ है। सेकंड जो ग्राफिक आर्टिस्ट हैं या छापाकार आपके सिलेबस में हैं वो है ज्योतिंद्र मानशंकर भट्ट और इनके चित्र छापा चित्र का नाम है देवी। ये बनाया इन्होंने 1965 से 70 में। एचिंग टेक्निक से बेटा इन्होंने इस चित्र को बनाया। पीतल की प्लेट का प्रयोग इन्होंने इस चित्र को बनाने में किया और ये वाला चित्र भी राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। इसके बाद जो तीसरे छापाकार बेटा आपको दिए गए हैं आपके सिलेबस में, उनका नाम है अनुपम सूद। अनुपम सूद के छापा चित्र का नाम है दीवारों से सरोकार। इसको इन्होंने 1982 में बनाया लिथोग्राफ टेक्निक से।
मीडियम यूज़ किया इन्होंने कागज़ का और ये चित्र भी सुरक्षित है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। चौथे आर्टिस्ट यानी कि छापाकार जो आपके सिलेबस में है, उनका नाम है के लक्ष्मा गौड़। इनका जो छापा चित्र है उसका नाम है आदमी, औरत और वृक्ष। बेटा इस छापा चित्र को इन्होंने बनाया 1980 से 90 के मध्य। एचिंग एक्वाटिंट टेक्निक से बेटा इन्होंने बनाया और मीडियम लिया कागज। और ये वाला चित्र भी अगर आप देखें तो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। लास्ट, अब आपके बचते हैं समकालीन आधुनिक भारतीय मूर्तिकार। इसके अंदर भी बेटा ये कोइंसिडेंस ही है कि चार आपके आधुनिक शैली के कलाकार हैं, चार आपके बंगाल शैली के कलाकार हैं, चार छापा चित्र आपके सिलेबस में हैं और समकालीन आधुनिक भारतीय मूर्तिकार भी चार ही हैं। कौन कौन से? तो सबसे पहले देवी प्रसाद राय चौधरी और इनके मूर्ति शिल्प का नाम है श्रम की विजय। अच्छा बेटा देखो यहाँ पर बार बार ऐसे चित्र लिखा आएगा तो आप उससे कंफ्यूज मत होना, ये मूर्ति है, ठीक है, श्रम की विजय मूर्ति। समय है बेटा उन्नीस सौ चौवन और बनाई है इन्होंने कांस्य और सीमेंट से और ये भी रखी हुई है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। सेकंड है बेटा मूर्तिकार आपके रामकिंकर बैज, इनकी मूर्ति का नाम है संथाल परिवार और ये बनाया था इन्होंने 1938 में सीमेंट और कंक्रीट की मदद से और ये मूर्ति शिल्प आपका रखा हुआ है शांति निकेतन पश्चिम बंगाल में। मैंने आपको बोला था कि एक चित्र और एक मूर्ति राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली से अलग हटके आपको पढ़ने के लिए दी गई है, वो यही है। और चित्र इससे पहले आपने पढ़ लिया था, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे कि कौन सा चित्र है जो आपका राष्ट्रीय संग्रहालय में नहीं रखा हुआ, ठीक है बेटा। अच्छा, तीसरी जो, अ, मूर्तिकार आपको दिए गए हैं वो हैं अमरनाथ सहगल और इनके मूर्ति शिल्प का नाम है अनसुनी सीखे नहीं है बेटा, ये थोड़ा गलत प्रिंट हो जाता है, तो ये है चीखें, ठीक है, अनसुनी चीखें। और समय है उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी। कांस्य धातु से बेटा ये मूर्ति शिल्प इन्होंने बनाया है और राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। लास्ट मूर्तिकार जो आपको दिए गए हैं वो हैं पीवी जानकी राव। इनका जो मूर्ति शिल्प है गणेश, इसको बनाया है इन्होंने 1970 से 80 के मध्य और ये बनाया है इन्होंने तांबा, टीन व तार की मदद से और ये भी सुरक्षित है कहाँ पर, राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में। तो बेटा ये थे आपके पूरे के पूरे की पॉइंट्स, की नोट्स, जो कि मदद करेंगे आपको सिलेबस को बहुत अच्छे से याद रखने में। बेटा आशा करती हूँ वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल, हेल्पफुल आप लोगों के लिए रहा होगा। आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। बेटा अगर आपने अभी तक भी शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है तो शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आप देख सकें आपकी मार्किंग स्कीम, आंसर की, result, model test paper and syllabus के रिगार्डिंग बहुत सारी जानकारी और वीडियोस।